नमस्कार दोस्तों, Technical masti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Poco कंपनी की सी सीरीज का लेटेस्ट smartphone जिसका नाम है Poco C61। ये smartphone 28 मार्च से लॉन्च हो जाएगा फ्लिपकार्ट पर। हालांकि ऑफलाइन स्टोर पर ये smartphone आपको पहले से मिल रहा है। इसके four G B sixty four G B variant की unboxing तो मैं ऑलरेडी चैनल पर कर चुका हूं। आज लेके आया हूं इसका six G B one twenty eight G B variant. दोस्तों सबसे पहले तो इसका प्राइस जान लेते हैं। ऑनलाइन स्टोर पर four G B sixty four G B variant सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का और six G B one twenty eight G B variant आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा है। ऑफलाइन स्टोर पर ये smartphone थोड़ा कम प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगा। येलो कलर का ये बॉक्स है जहां ब्लैक फॉन्ट में सारी डिटेल्स मेंशन की गई है। मेड इन इंडिया भी यहाँ पर लिखा हुआ है। इधर Poco की ब्रांडिंग, बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स को मेंशन किया गया है दोस्तों, जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहूंगा। तो चलिए फटाफट से इस बॉक्स को ओपन करना शुरू करते हैं। तब तक आप भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को subscribe जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी videos आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। तो जैसे ही बॉक्स ओपन होता है सबसे ऊपर तो हमें नजर आता है smartphone, इसे रखते हैं फिलहाल साइड में। अंदर एक छोटा सा बॉक्स और दिया गया है दोस्तों, जिस बॉक्स में चार्जर, अडेप्टर और यूएसबी केबल दिए गए हैं। लास्ट में आपको quick start guide, user manual दिए गए हैं। कवर आपको अलग से ही परचेस करना पड़ेगा। इसके बाद जो यूएसबी केबल है वो आपको इसमें मिलती है type A to type C, length और क्वालिटी भी सही मिल जाती है, लेकिन जो चार्जर अडेप्टर है वो ओनली 10 वॉट का ही है दोस्तों, जो कि काफ़ी टाइम लगाएगा मोबाइल को फुल चार्ज करने में। 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से फ़ोन को मिलेगी। आते हैं डायरेक्ट smartphone पर, पैकिंग से करते हैं इससे आज़ाद। फ्रंट लुक निकल के आ गया, इस पर कोई प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड नहीं दिया गया है। ऊपर से ड्रॉप नॉच display आपको इसमें मिल रही है, जबकि आज की डेट में इस प्राइस रेंज के अंदर पंच होल display वाले मोबाइल ज़्यादातर मिल रहे हैं। यहाँ पर इसका बैक पैनल आपको दिखाएं तो गिलास बॉडी इसके बैक पैनल में मिलती है, जिस पर स्क्रैचेस भी नहीं आते हैं। एक अच्छा बैक पैनल इस प्राइस रेंज के अंदर Poco आपको दे रहा है। इसके अलावा यहाँ पर Poco की ब्रांडिंग, लाइट का रिफ्लेक्शन बैक पैनल में काफी बढ़िया दिख रहा है। और ये जो कैमरा मॉड्यूल है दोस्तों, आजकल आपने कई smartphone में ऐसा ही कैमरा मॉड्यूल को देखा होगा, जो कि एक बड़ा सा डीएसएलआर टाइप का सर्कल यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, और ये उठा हुआ भी आपको नजर आ रहा होगा। इसके अंदर दो कैमरा फिट किए गए हैं। कैमरा मॉड्यूल को देख के आपको लगेगा कि यहाँ बहुत ज्यादा मेगापिक्सल का कैमरा हमें मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों सच्चाई ये है कि मात्र 8 मेगापिक्सल का कैमरा देके कंपनी ने हमारा मोई मोई कर दिया। इसके अलावा जो दूसरा सेंसर कैमरा जो यूजलेस होता है वो 0.08 मेगापिक्सल का है। तीसरा एलईडी फ्लैश लाइट यहाँ पर दिया गया है। फ्रंट में भी आपको यहाँ पर मिलेगा ओनली 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। मोबाइल के जो चारों कॉर्नर हैं वो राउंडेड, साइड से बिल्कुल फ्लैट, राइट साइड में पावर ऑन की, यहीं पर फिंगरप्रिंट सेंसर, ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स दिए गए हैं। और इस साइड देखें तो यहाँ पर आपको दिखेगा 3.5 mm का ऑडियो जैक और बगल में स्पीकर। आप ये ना सोचे दोस्तों कि यहाँ डुअल स्पीकर मिल रहे होंगे, बस नीचे का जो स्पीकर पॉट है उसे निकाल के ऊपर की साइड फिट कर दिया है। लेफ्ट साइड में तो सिम ट्रे मिलती है, ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं जहां दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ में लगा सकेंगे। मोबाइल के बॉटम में प्राइमरी माइक और चार्जिंग जैक ही दिया गया है। मोबाइल के जो टर्म एंड कंडीशन फॉलो करने के बाद फाइनली हमने इंस्टॉल कर लिया है मोबाइल को फुली और यहाँ पर देख सकते हैं इसकी ब्राइटनेस को 100% कर दिया है। डिस्प्ले में कलर्स तो काफी बढ़िया लग रहे हैं, ब्राइटनेस भी ठीक ठाक मिल जाती है, 450 निट्स तक की ही पीक ब्राइटनेस इस smartphone में दी गई है। इसके अलावा जो एज और बेजल्स हैं वो मोटे मोटे लग रहे हैं दोस्तों। नीचे तो बहुत ज्यादा मोटे बेजल्स आपको दिए गए हैं, कॉर्नर से भी मोटे ही लग रहे हैं। थोड़ा सा कम किया जाता है इनको तो फोन का लुक थोड़ा बेटर लगता। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रॉल अप करोगे तो सारे के सारे एप्लीकेशन यहाँ आपको नजर आ जाते हैं। कुछ एक प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी दिख रहे होंगे, हालांकि इनको आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे भी यूजफुल एप्लीकेशन ही दी गई है, नहीं तो आजकल कई कंपनियां ब्लोटवेयर एप्लीकेशन, फालतू के प्री इंस्टॉल गेम्स काफ़ी सारे भर के दे रहे हैं। तो इसमें जो यूआई है वो लाइट वाला है, तो इसीलिए यहाँ पर ऐसा कुछ भी आपको नहीं दिखेगा। टच स्मूथ लग रहा है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस फोन में आपको मिल जाता है। 6.71 इंच की H D plus I P S L C D, aspect ratio twenty to nine, screen resolution seven twenty into sixteen fifty pixel और पिक्सल डेंसिटी 268 पीपीआई की दी गई है। साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोडक्शन भी आपको इस फोन में मिल जाता है। हाइट है इसकी 168.4 मिलीमीटर, 76.3 मिलीमीटर की विड्थ और 8.3 mm की थिकनेस। 199 ग्राम का है smartphone. इसके अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। तीन कलर वेरिएंट में मिलेगा आपको ये smartphone, ब्लू, ब्लैक और ग्रीन। जो भी कलर वेरिएंट आपको पसंद आए आप परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों इसकी जो सेटिंग है इसे ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो सेटिंग का जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। लाइट वाला ही इंटरफेस आपको सेटिंग में भी देखने को मिलता है। सारे ऑप्शन यहाँ पर मौजूद है सेटिंग से रिलेटेड। सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन, इसे ओपन करने के बाद यहाँ देखें तो ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन इसके अबाउट फोन सेक्शन में नहीं दी गई है दोस्तों। हालांकि एंड्रॉयड 14 आपको इस फोन में मिल जाता है। बात करें इसके प्रोसेसर की तो 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी सिक्स का एक आउटडेटेड चिपसेट दिया गया है। ये चिपसेट जो है काफी पुराना हो गया है, कंपनी को ध्यान देना चाहिए था। मेरे हिसाब से तो मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव का चिपसेट देते तो कितना बढ़िया रहता। वैसे भी दोस्तों इस प्राइस रेंज के अंदर ऐसा नहीं है कि वो चिपसेट नहीं मिल रहा होगा, पोको सी फिफ्टी फाइव में भी यही चिपसेट मिलता है और इससे सस्ती रेंज में मिलेगा वो smartphone. छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज के साथ साढ़े छः हज़ार रुपये का मिल रहा है दोस्तों। प्लान बन रहा है सस्ते smartphone का तो खरीद सकते हैं, आपको फ्लिपकार्ट पर दिख जाएगा, वहां पर आपको साढ़े छः हज़ार रुपये में छः एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट मिल जाता है। ऊपर से पचास मेगापिक्सल का कैमरा भी दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों इसमें ट्वेल्व एन एम का fabrication, power V R G eight three two zero के ग्राफिक दिए गए हैं, six G B RAM L P D D R four X की, और वन ट्वेंटी एट जी बी का storage, RAM type L P D D R four X, storage type E M M C five point one और एक्सपेंडेबल मेमोरी को वन टेराबाइट तक आप फ़ोन में बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा कैमरा देखते हैं इसका कैसा है, एट मेगापिक्सल का कैमरा है। वैसे दोस्तों सच्चाई ये है कि इसका जो 8 मेगापिक्सल का कैमरा है और जो पोको सी फिफ्टी फाइव का 50 मेगापिक्सल का कैमरा है बिल्कुल सेम है। वहां पर आपको बस मेगापिक्सल ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से देखा जाए तो 8 मेगापिक्सल का अच्छा कैमरा मिल रहा है, जिसमें टेन एक्स तक का जूम सपोर्ट भी आपको दिया गया है। ये देखिए टेन एक्स जूम क्वालिटी कुछ ऐसी दिखेगी। इसके अलावा वीडियो मोड में आप इससे फुल एच डी में टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस और एच डी में सेवन ट्वेंटी पी में थर्टी एफ पी एस में वीडियो शूट कर सकते हैं। पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है, बैकग्राउंड ब्लर चाहिए तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं। टाइम लैप्स का ऑप्शन भी दिया गया है। स्लो मोशन में वीडियो शूट करते हो तो वो इस फोन में आपको नहीं मिलने वाला। फ्रंट कैमरा ओनली फाइव मेगापिक्सल का, और देखें तो एवरेज सेल्फी कैमरा मैं कहूँगा दोस्तों ठीक ही है दोस्तों। प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो अच्छा सेल्फी कैमरा आपको इसका मिल जाता है। हालांकि सेल्फी कैमरा में कोई जूम सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो साढ़े सात हज़ार रुपये की रेंज में चार चौंसठ, साढ़े आठ हज़ार रुपये की रेंज में छः एक सौ अट्ठाईस मिल रहा है दोस्तों। तो मोबाइल अगर लेने का प्लान बन रहा है, अगर ये design आपको पसंद आता है, वैसे तो कईयों को ये design पसंद आता है, कईयों को नहीं आता है, वो आप कमेंट बॉक्स में बताइए ये कैमरा मॉड्यूल आपको पसंद आया कि नहीं आया। तो वैसे देखा जाए तो दोस्तों आज की डेट में साढ़े आठ हज़ार रुपये में इससे बेटर smartphone आपको मिल जाएंगे। मेरे हिसाब से अगर आपको बढ़िया कैमरा चाहिए और रैम स्टोरेज अच्छा ही चाहिए दोस्तों तो Realme C fifty five भी है एक ऑप्शन आपके लिए, जो कि आजकल six G B sixty four G B variant बहुत सस्ता हो रखा है, आपको आठ हज़ार रुपये के आसपास मिल रहा है दोस्तों। अगर परचेज़ करने का मानो तो देखना एक बार चेकआउट कर लेना आप फ्लिपकार्ट पर। प्रॉपर गेमिंग के लिए आप इस smartphone को अगर परचेस कर लेते हो तो आप परेशान हो जाओगे दोस्तों। लॉन्ग टाइम इसमें गेम नहीं चलने वाले, फ़ोन हीट हो जाएगा और लैग इशू आएंगे दोस्तों। बाकी मल्टीटास्किंग आप इस फोन पर कर सकते हैं। WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Google Pay, PhonePe जैसी एप्लीकेशन आप इस पर ईजिली यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप ऑनलाइन स्टडी करते हो तब भी आपके लिए बढ़िया है, या फिर हमारे पेरेंट्स उनके लिए भी ये smartphone बहुत बढ़िया रहेगा। वो तो आपकी पसंद है दोस्तों। कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा आपको इस बजट रेंज के अंदर ये smartphone, क्या आप इसे परचेस करना चाहोगे? आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया smartphone परचेस करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।